हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल के एन सी में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप नेट की या फिर यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप बीपीएससी या फिर किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको इतिहास विषय की संपूर्ण तैयारी करवाई जाती है। यदि आप नेट का तैयारी इतिहास के साथ कर रहे हैं तो आपको संपूर्ण वीडियोज़ मिल जाएंगे और यदि आप दूसरे विषय के साथ नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ पेपर वन के लिए जुड़ सकते हैं। और इन सब के अलावा यदि आप यूपीएससी और किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने जीएस पेपर के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम लोग बढ़ते हैं आगे वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे बीपीएससी ने जो छियासठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी किया है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कितने सीटें हैं, आपको कितना फ़ी पेमेंट करना होगा और उसके साथ साथ मैं बताऊंगा कि आपके क्या क्या criteria होना चाहिए और क्या क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए। तो आइए हम लोग बारी बारी से शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि इस बार एसडीएम पद का कोई भी वैकेंसी नहीं निकला है। इन्होंने पद निकाला है पुलिस उपाधीक्षक के लिए। आप हमारे साथ साथ में सीट देखते चलेंगे, साइड में सीट लिखा हुआ है, इन्होंने सीट लिख करके रखा है, ये ध्यान रखेंगे। और आप यहाँ से लेवल भी देख सकते हैं ये किस लेवल का जॉब है। तो इस बार इन्होंने दो लेवल का जॉब निकाला है, एक लेवल नाइन और एक लेवल सेवन। तो आप ये ध्यान देखते रहेंगे, मैं पद का नाम बोलूँगा, आप साइड में इधर सीट की संख्या देख लेंगे। पहला इन्होंने दिया है पुलिस उपाधीक्षक का, उसके बाद जिला समादेष्टा जो कि गृह विभाग के अंतर्गत आता है, ये स्पेशल ब्रांच है दोस्तों। और उसके बाद काराधीक्षक जो कि जेल से रिलेटेड है, ये भी गृह विभाग के अंतर्गत आता है। उसके बाद वाणिज्य कर विभाग से निकला है, टैक्स डिपार्टमेंट से। उसके बाद अवर निर्वाचन पदाधिकारी का पोस्ट निकला है जो कि निर्वाचन विभाग का है। और उसके बाद नियोजन पदाधिकारी का पद है, आप देखते चलेंगे हमारे साथ। और उसके बाद गन्ना जो इख पदाधिकारी होते हैं उसके बारे में, फिर बिहार प्रोबेशन ऑफिसर के बारे में। उसके बाद अवर जिला परिवहन पदाधिकारी का सीट है जो कि परिवहन विभाग से रिलेटेड है और इनकी सीट टोटल 45 सीट के लिए वैकेंसी निकली है और यह लेवल सेवन का जॉब है। नगर कार्यपालक पदाधिकारी और इनके लिए पंद्रह दो सत्रह सीटें हैं और ये भी लेवल सेवन का जॉब है। उसके बाद इन्होंने आपूर्ति निरीक्षक जो कि खाद्य एवं उपभोक्ता उपभोक्ता संरक्षण विभाग का मंत्रालय है और पद का नाम है आपूर्ति निरीक्षक, यह भी लेवल सेवन का जॉब है और इसमें टोटल सीटें हैं एक सौ सत्तावन प्लस तिरपन, आप जोड़ लें एक सौ साठ और पचास, दो सौ दस सीटों के लिए निकला है दोस्तों। और उसके बाद श्रम प्र, प्रवर्तन पदाधिकारी जो कि लेबर डिपार्टमेंट से है, इसमें भी इक्यावन चार पचपन दस पैंसठ सीटों के लिए सीट निकली, वैकेंसी निकली है। उसके बाद राजस्व अधिकारी जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिलेटेड है और इसके लिए इन्होंने छियासठ प्लस अठारह आप ऐड कर लें तो छिहत्तर और चार अस्सी चार चौरासी सीटों के लिए इन्होंने निकाला है।
उसके बाद लास्ट का इनका सीट है प्रखंड राज्य पदाधिकारी, जो कि पंचायती राज विभाग के अंतर्गत आता है। इसके लिए सबसे ज़्यादा सीटें निकल करके आई है, 216 सीटों की संख्या है। ठीक है, तो दोस्तों यह था सीटों का विश्लेषण। आप देख लेंगे, मेरे ख्याल से सीटों की संख्या को आप देख लिए होंगे। अब हम आपको बताते हैं कि जब आप ऑनलाइन करेंगे तो उसके लिए आपको क्या-क्या criteria होना चाहिए और आपकी एजुकेशनल योग्यता कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहले आप ध्यान रखें कि भारत में जितने भी पीसीएस हैं, चाहे वो स्टेट पीसीएस हो या फिर यूपी पीसी, यूपी पीएससी क्यों ना हो, उसमें भी आपको जाना है तो मिनिमम उनका क्वालिफिकेशन वो है ग्रेजुएशन। आपको ग्रेजुएट होना अनिवार्य है। किसी भी सब्जेक्ट में आप ग्रेजुएट हो सकते हैं, किसी भी संकाय में, किसी भी डिपार्टमेंट में आप ग्रेजुएट हो सकते हैं। यदि आप ग्रेजुएट हैं तो आप फॉर्म भरने में एलिजिबल हैं। और आगे बात करते हैं हम लोग आरक्षण के बारे में कि यहाँ आरक्षण किस आधार पर दिया जाएगा। पहले लाइन में इन्होंने क्लियर करके रखा है कि जब आप ऑनलाइन आवेदन करते रहेंगे उसी समय आपको यह कॉलम में भरना होगा कि आप किस कैटेगरी से आते हैं, आप ओबीसी हैं या फिर ईबीसी हैं या फिर आप एससी हैं या फिर आप एसटी हैं। और वो जब जब वहाँ पर आप आरक्षण के लिए भरेंगे नहीं आप अपना कैटेगरी को, तो अब तब आपको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा कि ऑनलाइन आवेदन जब आप करेंगे तो उस समय आप कोशिश करेंगे कि यह कॉलम आपसे नहीं छूटे। और आगे बात करते हैं इसमें क्या-क्या ज़रूरत पड़ सकती है आपको, जाति प्रमाण पत्र की, आवासीय प्रमाण पत्र की। और यदि आप जनरल हैं तो इन सारी चीज़ों की आवश्यकता नहीं है। आगे आते हैं हम लोग और अगला इन्होंने बताया है कि क्या क्या आपकी उम्र सीमा होनी चाहिए। उम्र सीमा होनी चाहिए मिनिमम दोस्तों इन्होंने बताया है बीस साल, ठीक है। और मैक्सिमम जो कि जनरल पुरुष हैं, जो जनरल मेल हैं, उनके लिए मैक्सिमम थर्टी सेवन ईयर्स है। उसके साथ साथ जो जनरल महिला है या फिर पिछड़े वर्ग की महिला है या फिर ईबीसी की महिला है, उनके लिए मैक्सिमम है फोर्टी ईयर्स, ठीक है, चालीस साल। उसके बाद इन्होंने कहा कि जो अनुसूचित जाति के और अनुसूचित जनजाति के पुरुष एवं महिला हैं उनके लिए फोर्टी टू ईयर्स का प्रावधान है, यानी फोर्टी टू ईयर्स मैक्सिमम, ठीक है। आपको पता होगा कि यहाँ ओबीसी को तीन साल का छूट दिया जाता है मैक्सिमम उम्र में, और एस सी एस टी को पाँच साल का छूट दिया जाता है। इसलिए सैंतीस तीन चालीस और इधर सैंतीस पाँच बयालीस। और आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला हम लोग बात करते हैं कि आपकी आपके कितने पैसे लगेंगे या फिर आपका मेरिट लिस्ट कैसे तैयार होगा। तो आपका जब मेधा सूची तैयार होगा, जिसको आप हिंदी में मेधा सूची कहते हैं, मेरिट लिस्ट, जिसके आधार पर आपका पद का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उसमें सबसे ज़्यादा जो मैटर करेगा, जो सिर्फ मैटर करेगा, वो आपका मेंस का जो आपका नंबर होगा, उसके साथ साथ आपका इंटरव्यू का नंबर को, ठीक है। तो मेंस प्लस इंटरव्यू, ये ध्यान रखेंगे, यूपीएससी में भी ऐसा ही होता है, यहाँ भी ऐसा ही होगा। तो मेंस प्लस इंटरव्यू के नंबर के आधार पर आपका मेरिट तैयार किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, आप मेंस की भी तैयारी अभी से ही साथ साथ करते चलें।
आगे आते हैं, शुल्क के बारे में हम लोग बात करते हैं कि आपको कितना फ़ी पेमेंट करना होगा। फ़ी के लिए इन्होंने बताया है। उससे पहले हम लोग बात करते हैं फिजिकल एबिलिटी के बारे में, शारीरिक क्षमता आपकी क्या होनी चाहिए। यदि आप चूँकि डीएसपी पद का बहाली निकला है तो उन्होंने कहा है कि पुरुष उम्मीदवारों की पाँच फीट पाँच इंच हाइट होनी चाहिए और छाती मैक्सिमम बिना फुलाए हुए बत्तीस इंच होना चाहिए। और जो कैंडिडेट अनुसूचित जाति से हैं, अनुसूचित जनजाति से हैं, उनको शारीरिक मापदंड में पाँच फीट तीन इंच होना चाहिए उनका हाइट, और साथ ही साथ छाती का जो माप है उनका चेस्ट वह इकतीस इंच होना चाहिए बिना फुलाए हुए, ठीक है। और महिलाओं की न्यूनतम हाइट पाँच फीट दो इंच होनी चाहिए। तो यदि आप महिला हैं और आपकी हाइट पाँच फीट दो इंच है तो आप डीएसपी बनने के लिए एलिजिबल हैं। आगे बात करते हैं हम लोग शुल्क के बारे में, आपको कितना फ़ी पेमेंट करना होगा। यदि आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपको छः सौ रुपया लगेगा, और यदि आप बिहार राज्य के अनुसूचित जाति या जनजाति हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपया लगेगा। और यदि आप किसी अन्य राज्य के अनुसूचित जाति जनजाति हैं या फिर कोई किसी भी और वर्ग से आते हैं तो आप यहाँ जनरल में ट्रीट किए जाएंगे, आपका पेमेंट छः सौ रुपया करना होगा। उसके बाद इन्होंने कहा है कि बिहार राज्य के अस्थायी निवासी जो कि आरक्षित और अनारक्षित दोनों, यानी जो रिजर्व्ड हैं और जो अनरिजर्व्ड हैं, दोनों महिलाओं के लिए मात्र डेढ़ सौ रुपये इन्होंने फ़ी रखा है, ठीक है। उसके बाद कहा कि दिव्यांग जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी डेढ़ सौ रुपया है। उसके बाद अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए, जो मैं जैसा कि मैंने बताया बाहर से जितने भी लड़के फॉर्म भरेंगे जो बिहार के रहने वाले नहीं हैं, उन सभी को छः सौ रुपये लगेंगे। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इन्होंने और आगे क्या बताया है। पीटी के बारे में इन्होंने बताया है कि पीटी पीटी के लिए इन्होंने बताया कि क्या criteria होगा। पीटी के लिए इन्होंने कहा है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। पीटी के लिए इन्होंने कहा है कि पीटी हो जो होगी वह सामान्य अध्ययन विषय की परीक्षा होगी, ठीक है। और इसमें जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे वो ऑब्जेक्टिव नेचर के होंगे, ठीक है, और वो बहुविकल्पीय होंगे, ठीक है। मल्टी चॉइस बेस्ड जो सवाल होता है वो होगा। और दो घंटे की परीक्षा होगी, आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। टोटल क्वेश्चन डेढ़ सौ होंगे, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन के लिए आपको दो घंटे की समय दी जाएगी। ध्यान रखिएगा, पेपर जो होगा वो ऑब्जेक्टिव होगा, सब्जेक्टिव नहीं। इसमें क्या क्या पूछा जा सकता है, इसमें पूछने के लिए इन्होंने कहा है कि इसमें सामान्य विज्ञान या फिर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो भी महत्व की घटनाएं हैं, जो आप देखते हो कि जो भी नेशनल इवेंट्स होते हैं या फिर इंटरनेशनल इवेंट्स होते हैं या कोई घटनाएं घट जाती है, उन सारे चीज़ों से आपसे सवाल पूछा जाएगा। उसके साथ साथ भारत का इतिहास इनके सिलेबस में शामिल है और मुख्य रूप से बिहार का इतिहास। तो यदि आप बिहार से नहीं हैं तो थोड़ा बहुत बिहार का इतिहास पढ़ लीजिएगा, और यदि आप बिहार के हैं तो आपको तो ऐसे भी पढ़ना चाहिए। उसके बाद सामान्य भूगोल, उसके बाद इन्होंने कहा बिहार के प्रमुख भौगोलिक प्रभाग, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कहा कि बिहार की अर्थव्यवस्था में जो भी परिवर्तन आए हैं आज़ादी से पहले या फिर आज़ादी के बाद, तो मुख्यतः आप आज़ादी के बाद वाले पे फोकस करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा।
और आज़ादी के समय बिहार का क्या आंदोलन योगदान था उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है, इन्होंने भारत का राष्ट्रीय आंदोलन लिखा है, लेकिन आप ध्यान रखिए कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का कहाँ तक कंट्रीब्यूशन था, इसको आप अलग करके पढ़ाई करते हैं तो और ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए, क्योंकि सवाल जो होंगे अधिकतर वो बिहार के बिहार से ही आधारित होंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो ये दोस्तों टॉपिक के बारे में था, सिलेबस के बारे में था, इससे सवाल आपसे पूछे जाएंगे। और आगे हम लोग बात करते हैं कि आप जब मेंस पीटी क्वालिफाई कर लेंगे तो मेंस के लिए आप क्या-क्या ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में रख सकते हैं, तो उसका भी उन्होंने लिस्ट दिया, जिसमें एग्रीकल्चर साइंस है, एनिमल हस्बेंड्री है, फिर उसके बाद एंथ्रोपोलॉजी है, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, सिविल इंजीनियरिंग, जो कॉमर्स है, और उसके बाद इकोनॉमिक्स है, उसके बाद विद्युत इंजीनियरिंग जिसको इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग बोलते हैं आप, उसके बाद भूगोल है, भूविज्ञान है, इतिहास है, labour and social development well social welfare है, उसके बाद विधि है जो कि लॉ है, उसके बाद मैनेजमेंट है, गणित है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, फिलॉसफी है, फिजिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, साइकोलॉजी है, लोक प्रशासन है, समाजशास्त्र है, उसके बाद स्टैटिक्स है, उसके बाद प्राणी विज्ञान है जिसको जूलॉजी बोलते हैं आप, उसके बाद हिंदी भाषा और साहित्य, अंग्रेजी भाषा और साहित्य है, उर्दू भाषा और साहित्य, बंगला भाषा और साहित्य, संस्कृत है, उसके बाद फारसी है, उसके बाद अरबी है, पाली है और मैथिली है। तो दोस्तों टोटल आपको थर्टी फोर सब्जेक्ट उपलब्ध करवाए गए हैं। इन थर्टी फोर सब्जेक्ट में आप मेंस दे सकते हैं, इसमें से किसी एक को ऑप्शनल के रूप में आप ऑप्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं, आगे इन्होंने क्या दिया है। आगे दोस्तों मैं बता देता हूँ, ऑनलाइन का जो आवेदन का तिथि है वो प्रारंभ होगा ऑनलाइन 28 सितंबर से, ठीक है, और ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि होगी 20 अक्टूबर। तो ध्यान रखिएगा, आज से लगभग पाँच से एक दस दिन बाद आपका फॉर्म भरवान भराने लगेगा, उसके बाद 20 अक्टूबर को लास्ट डेट है, तो ध्यान से आप भर लीजिएगा। एक एक पॉइंट जो मैंने बताया फॉर्म भरते समय आप उसका ध्यान जरूर रखिएगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि इन्होंने और क्या दिया है। और इन्होंने दोस्तों कुछ नहीं दिया है, बस आ, लास्ट का यही था नोटिफिकेशन। और इन्होंने कहा है कि जो भी आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे उसको आपके पास रखना ज़रूरी है, जो एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, उसका एक कॉपी आप रख लेंगे। उसके साथ साथ जो भी आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो सब आप अभी से ही तैयार करके रख लें, ताकि बाद में आगे आने वाले समय में दिक्कत ना हो। और मूल रूप से आपको प्रमाण पत्र जो हैं आपके और जो भी मार्कशीट हैं वो सारे चीज़ को आप सुरक्षित करके एक जगह पे फाइल में तैयार करके रख लीजिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मेरे ख्याल से यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो आप उन तमाम अभ्यर्थियों को शेयर करें जो बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और बीपीएससी के एग्ज़ाम में भी बैठना चाहते हैं। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आप अच्छे से तैयारी करें, जल्दी से आप सिलेक्शन लें और आप डीएसपी बने। चूँकि एसडीएम का सीट तो निकला नहीं, इसलिए मैं बोलने वाला नहीं हूँ कि आप एसडीएम बने। Thank you very much to join me. Bye bye, take.